नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Objective Center पर। ये जो हमारा पेपर है ये हमारा NPCIL का पेपर है और सेम इसी पैटर्न पर आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स और IGCAR में भी, या फिर आप बार्क का पेपर देने जा रहे हो तो सेम इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर जो साइंस का क्वेश्चन है इसमें 21 नंबर का क्वेश्चन है, which of the following is not a green house gas. निम्न में से कौन सा ग्रीन हाउस गैस नहीं है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन। तो देखिए जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है वह हमारा नाइट्रोजन गैस है। तो नाइट्रोजन जो है यह ग्रीन हाउस गैस नहीं है, जबकि क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड ये हमारे ग्रीन हाउस गैस के अंतर्गत आते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा 22 नंबर का क्वेश्चन है। 22 नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, कह रहा है valency of electron neon is, neon की संयोजकता कितनी होती है? तो देखिए जो नियॉन होता है यह जीरो ग्रुप का एलिमेंट है और इसलिए इसकी जो संयोजकता होती है वह जीरो होती है। अब देखिए 23 नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है iodised salt is beneficial for, iodine नमक होता है यह किसके लिए फ़ायदेमंद होता है? तो जो आयोडीन नमक है यह थायराइड ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि कौन सी होती है? जो आपके गले के पास रहती है, यहाँ पे वही थायराइड ग्रंथि जो रहती है उसी के लिए फ़ायदेमंद होती है। इससे क्या होता है आयोडीन नमक से कि घेघा रोग नहीं होता है। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाए। आयोडीन नमक थायराइड ग्रंथि के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और जो आयोडीन नमक युक्त रहता है उसमें क्या होता है, खाने से घेघा रोग नहीं होता है। तो तेईस के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर देखिए 24 नंबर का क्वेश्चन है, the equation F equal to M A is derived from, यानी कि जो समीकरण F equal to M A प्राप्त होता है यह न्यूटन के किस समीकरण से प्राप्त होता है या किस नियम से प्राप्त होता है? ऑप्शन न्यूटन के पहला गति के सूत्र से, न्यूटन के दूसरे गति के सूत्र से, न्यूटन के तीसरे गति सूत्र से, गैलीलियो के पहले गति सूत्र से। तो देखिए जो न्यूटन का ये जो समीकरण है F equal to M A, ये हमारा क्या है, समीकरण है। और ये जो समीकरण प्राप्त होता है और तो समीकरण जो प्राप्त होता है हमारा न्यूटन के गति के दूसरे नियम से प्राप्त होता है। यहाँ पर इसका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर कह देता कि जो बल की परिभाषा प्राप्त होती है किससे प्राप्त होता है, तो न्यूटन के पहले नियम से बल की परिभाषा प्राप्त होती है। लेकिन जो न्यूटन का दूसरा समीकरण रहता है या गति का सूत्र, इससे क्या होता है, समीकरण प्राप्त होता है। तो समीकरण दूसरे नंबर से प्राप्त होता है, पहले वाले से परिभाषा प्राप्त होता है। और जो गैलीलियो का पहला गति सूत्र है इसे हम लोग जड़त्व का नियम भी कहते हैं। 25 नंबर क्वेश्चन है, one calorie of energy is equal to which joules, एक कैलोरी ऊर्जा कितने जूल के बराबर होती है? तो देखिए एक कैलोरी ऊर्जा इक्वल टू होता है 4.18 जूल के। तो यहाँ पर 4.18 कहीं कहीं पर आपको देखने को मिल जाएगा, कहीं कहीं पर 4.18 की जगह पर 4.2 जूल भी देखने को मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर एक कैलोरी इक्वल टू चार दशमलव दो जूल के बराबर हो जाएगा। तो पच्चीस का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा और कहीं कहीं पर आपको चार दशमलव एक आठ जूल भी देखने को मिल जाएगा। तो जैसा आपको ऑप्शन में दिखेगा वैसा आप मार दीजिएगा टिक। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, a device which converts electric energy into mechanical energy is known as. यहाँ पर कह रहा है कि जो इलेक्ट्रिक एनर्जी है उसे यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित कौन करता है। तो ऑप्शन है मोटर, लीवर, जनरेटर, ट्रांसफार्मर। तो देखिए जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है वो हमारा रहता है मोटर। मोटर क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को, सॉरी विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने का कार्य मोटर करता है। और जो हमारा जनरेटर होता है ये हमारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। यहाँ पर जो सी वाला है ये क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया था विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक में कौन बदलता है, तो मोटर बदलता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन है, deficiency in vitamin A cause. Vitamin A की कमी से कौन सा रोग होता है? ऑप्शन है मोटापा, रतौंधी, कमजोर हड्डी, इनमें से कोई नहीं। देखिए विटामिन ए की कमी से क्या होता है, रतौंधी यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस होता है। तो सत्ताईस यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा, नाइट ब्लाइंडनेस। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, one horse power is equal to, एक हॉर्स पावर कितने के बराबर होता है? देखिए एक हॉर्स पावर इक्वल टू होता है सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। तो यहाँ पर इसका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, एक हॉर्स पावर इक्वल टू सात सौ छियालीस वाट। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, ampere is the unit of, ampere किसकी इकाई है? देखिए जो एम्पियर होती है यह इकाई होती है विद्युत धारा की, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट की जो इकाई होती है वह एम्पियर होती है। वोल्टेज क्या है, यह हमारा विभव का होता है। प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। शक्ति जो है यह हमारा वाट होता है। तीस नंबर का क्वेश्चन है, the apparatus use to measure the intensity of light is known as. प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, वह उपकरण कौन सा है? देखिए एनिमोमीटर, एनिमोमीटर द्वारा हम लोग हवा मापते हैं, हवा की गति को एनिमोमीटर द्वारा मापते हैं। कैलोरीमीटर ये तो ऊर्जा मापने की इकाई है। और अल्टीमीटर जो है ये हाइट मापने का काम करता है। और लक्स मीटर जो है ये हमारा प्रकाश की तीव्रता मापने के काम में आती है। तो प्रकाश की तीव्रता हम लोग लक्स मीटर द्वारा मापते हैं। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, the volume of one mole of a gas of normal temperature and pressure is. सामान्य तापमान और दबाव पर एक मोल गैस की मात्रा कितनी होती है? तो नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर पर जो एक मोल गैस की मात्रा होती है वह बाईस दशमलव चार लीटर होता है। यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। थर्टी टू नंबर का क्वेश्चन है, which of the following lens is use to correct myopia. निम्नलिखित में से कौन सा लेंस निकट दृष्टि दोष को सही करने के लिए उपयोग किया जाता है? तो देखिए निकट, निकट दृष्टि दोष के लिए कहेगा तो हम लोग अवतल लेंस यूज करते हैं। तो निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस और दूर दृष्टि दोष के लिए हम लोग उत्तल लेंस यूज करते हैं। तो यहाँ पर निकट दृष्टि दोष पूछा गया था तो अवतल लेंस यहाँ पर बत्तीस का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए तैंतीस नंबर का जो क्वेश्चन है, कह रहा है a hundred watt electric bulb is used for ten hour, what will be the cost of electricity consumed in rupees if the cost of electricity is R S five per unit. कह रहे दस घंटे के लिए एक सौ वाट इलेक्ट्रिक बल्ब का उपयोग किया जाता है, इनमें बिजली की खपत की लागत क्या होगी अगर बिजली की लागत प्रति इकाई पाँच रुपया है। तो देख लेते हैं सबसे पहले कितना यूनिट ये खर्चा होता है। तो खर्चा होने के लिए देखें क्या होता है, वाट इंटू हावर बटा एक हज़ार होता है, यही हमारा फार्मूला होता है। तो इससे क्या होता है, हमारा जितना यूनिट खर्च हुआ रहता है ये बता देगा। तो वाट यहाँ पर देखिए कितना है, वाट यहाँ पर दिया गया है हंड्रेड वाट, हंड्रेड वाट हो गया। हावर कितने बोल रहा है, कितने घंटे, तो दस घंटे के लिए बोल रहा है, बटे हमारा एक हज़ार हो जाएगा। अब देखिए एक हज़ार से हमारा ऊपर जो है एक हज़ार कट जाएगा, यानी कि एक यूनिट हमारा खर्चा हो रहा है। अब यहाँ पर कहा है कि प्रति इकाई, यानी कि एक यूनिट का यहाँ पर पाँच रुपया ही लग रहा है, तो हमारा एक यूनिट आया ही था, तो एक यूनिट आया था तो यहाँ पर हमारा पाँच रुपये करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पर देखिए चौंतीस नंबर का जो क्वेश्चन है, चौंतीस नंबर का क्वेश्चन कर रहे हैं chemically plaster of Paris is, plaster of Paris का रासायनिक रूप क्या है। तो देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो रासायनिक रूप होता है वह रहता है कैल्शियम सल्फेट। तो कैल्शियम सल्फेट रहता है और इसका जो फार्मूला होता है वो रहता है सी ए एस ओ फोर और into half H two O होता है। यही होता है हमारा प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो ये हो गया हमारा प्लास्टर ऑफ पेरिस। अब इसके बाद यहाँ पर देखा जाए तो पैंतीस नंबर का क्वेश्चन कर रहा है, at what temperature the indicator of Celsius and Fahrenheit thermometer will show the same reading. कौन से तापमान में सेल्सियस और फ़ारेनहाइट थर्मामीटर का संकेतक एक ही पठन दिखाएगा। तो देखिए माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस के तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने जो आते हैं वो सब कुछ सेम रहते हैं। अब यहाँ पर देखिए छत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, which of the following is not suitable sorry not soluble in water at ambient temperature. निम्नलिखित में से कौन सा परिवेश के तापमान में पानी में घुलनशील नहीं है। तो बर्फ भी पानी में घुल जाएगा, साल्ट भी पानी में घुल जाएगा और इसके बाद शुगर भी आपका घुल जाएगा। तो यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अब देखिए यहाँ पर है iron is extracted from, iron कहाँ से निकाला जाता है। तो देखिए आयरन निकाला जाता है हेमेटाइट से है और हेमेटाइट का जो सूत्र होता है वो रहता है F E two O three और इसमें आपको दिख रहा होगा कि हमारा लोहा जो है इसी से निकाला जाता है। यह हेमाटाइट जो है यह लोहे का अयस्क होता है और ये जो बॉक्साइट है यह एल्युमिनियम से निकाला जाता, एल्युमिनियम निकाला जाता है बॉक्साइट से। देखिए थर्टी एट नंबर का क्वेश्चन है, gas law was given by, gas का सूत्र किसके द्वारा दिया गया था। तो देखिए गैस का जो नियम होता है वह बहुत से लोगों के द्वारा दिया गया था, जैसे कि यहाँ पर बायल का दिया गया है। तो बायल लॉ जो होता है यानी कि जो होता है यह इसमें क्या होता है, टेम्परेचर कांस्टेंट रखा जाता है। तो बॉयल के लॉ में क्या होता है, टेम्परेचर कांस्टेंट रखा जाता है। तो पी जो प्रोपोर्शनल टू होता है वन बाई वी के होता है। तो यही होता है बॉयल का सूत्र और यही नियम है, यही गैस का सूत्र है। बाकी और भी होते हैं, जैसे कि चार्ल्स लॉ हो गया, बॉयल्स लॉ तो हो गया, चार्ल्स लॉ हो गया। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, second predominant element found in the sun is, कह रहे सूर्य में पाए जाने वाला दूसरा प्रमुख तत्व कौन सा है। तो देखिए सबसे ज़्यादा जो सूर्य में पाया जाता है हाइड्रोजन पाया जाता है, तो हाइड्रोजन पहले नंबर पर आता है, हीलियम आता है हमारा दूसरे नंबर पर पाया जाता है। तो यहाँ पर पूछा गया था कि सूर्य में पाया जाने वाला दूसरा प्रमुख तत्व कौन सा है, तो दूसरे की बात कहेगा तो हीलियम हो जाएगा यहाँ पर correct answer option number B. अगर यहीं पर क्वेश्चन घुमा के पूछ ले कि सबसे ज़्यादा कौन सा पाया जाता है तो हाइड्रोजन। अब देखिए चालीस नंबर का क्वेश्चन है, bronze is an alloy of copper and which. कांसा जो होता है या तांबा और किसके एक मिश्र धातु है, तो कांसा जो होता है कॉपर और टिन से मिलकर बना होता है। तो चालीस का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर हमारा सामान्य जागरूकता यानी कि जनरल अवेयरनेस का पोर्शन शुरू होता है। इसमें इकतालीस नंबर का क्वेश्चन है कि which certification is maintained for standardisation of jewellery, आभूषण के मानकीकरण के लिए कौन सा प्रमाणीकरण रखा जाता है। तो देखिए जो आभूषण होते हैं उसके लिए हॉल मार्क रखा जाता है प्रमाणीकरण के लिए। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, कौन सा राज्य चीन के साथ सीमा साझा नहीं करता है। ऑप्शन है असम, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और सिक्किम। तो देखिए चाइना के साथ जो अपनी सीमा साझा नहीं करता है वो रहता है असम, जबकि उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और सिक्किम ये चाइना के साथ अपना सीमा साझा करते हैं। अब देखिए यहाँ पर तिरालीस नंबर का क्वेश्चन है, कैपिटल ऑफ यूएसए, यूएसए की राजधानी क्या है, संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी क्या है, California, New York, Los Angeles, Washington. तो वाशिंगटन है अमेरिका की राजधानी। अब यहाँ पर देखिए चौवालीस नंबर का क्वेश्चन है, hardest substance available on the earth is, पृथ्वी पर उपलब्ध सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है। तो देखिए पृथ्वी पर उपलब्ध सबसे कठोर पदार्थ की बात कहेगा तो डायमंड, और सबसे कठोर धातु की बात करेगा तो प्लेटिनम। तो अगर धातु की बात करता तो प्लेटिनम आ जाता, और जो डायमंड रहता है ये हमारा पदार्थ की बात करता है, तो पदार्थ की बात करेगा तो हीरा, धातु की बात करेगा तो प्लेटिनम। अब देखिए पैंतालीस नंबर के यहाँ पर क्वेश्चन है, पैंतालीस नंबर का क्वेश्चन क्या है, central drug research institute is located at.
केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान किस शहर में स्थित है? लखनऊ, कोलकाता, दिल्ली और मैसूर। तो केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान जो है यह आपका लखनऊ में पड़ता है। तो यहाँ पर इसका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों आप लोग केंद्रीय जितने भी अनुसंधान संस्थान होते हैं आप उन्हें पढ़कर जाइएगा, ये अक्सर एग्जाम में पूछा करता है, क्योंकि ये जितने भी डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी वाले होते हैं इनमें अक्सर ये सब क्वेश्चन आते रहते हैं। तो इसके लिए हमने अलग से video बना के रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, तो वहाँ से जाके आप उस video को देख सकते हैं, या फिर आप हमारे Objective Center GK channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पर भी video आपको देखने को मिल जाएगा। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, आप वहाँ से इस video को ज़रूर देखें, ताकि अगर इस टॉपिक से अगर क्वेश्चन पूछे जाए तो आपका कोई क्वेश्चन छूटे ना। तो ये हो गया। अब देखिए छियालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कैपिटल ऑफ अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? तो आपको भी पता होगा अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है, असम का दिसपुर है। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, which indigenously developed missile has longest range, किस स्वदेशी विकसित मिसाइल की सबसे लंबी मारक क्षमता है? तो देखिए जिस स्वदेशी विकसित मिसाइल की सबसे लंबी मारक क्षमता है वो है पृथ्वी। तो फोर्टी सेवन के यहाँ, सॉरी सैंतालीस का यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा अग्नि। अग्नि की क्या है जो मिसाइल है इसकी मारक क्षमता ज़्यादा है, तो सैंतालीस के यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए फोर्टी एट नंबर का क्वेश्चन है, which port of Sri Lanka has been handed to Chinese company to pay its डेप्ट। श्रीलंका के किस बंदरगाह को चीनी कंपनी को अपना कर्ज चुकाने के लिए सौंप दिया गया है? ऑप्शन है हम्बनटोटा, गाले, त्रिंकोमाली, ओलोविल। तो ये जो सौंपा गया है हम्बनटोटा जो बंदरगाह है श्रीलंका का, तो इन्होंने अब श्रीलंका ने जो हम्बनटोटा अपना बंदरगाह रखा था अब इसको चाइना कंपनी को दे दिया है, क्योंकि इन्होंने कर्जा लेकर रखा था, तो उस कर्जे को चुकाने ना चुका पाने के कारण इन्होंने अपना बंदरगाह ही चाइना को दे दिया है, तो सौंप दिया है ये। तो उनचास नंबर क्वेश्चन है, the winner of Dada Saheb Phalke award for the year 2017 was Shri या श्रीमती। तो वर्ष 2017 के दादा साहब फाल्के पुरस्कार के विजेता श्रीमान या श्रीमती कौन थे? तो ये विनोद खन्ना थे। तो विनोद खन्ना यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा उनचास का सी। पचास नंबर क्वेश्चन है, Cristiano Ronaldo played world cup football 2018 for. Krishna Cristiano Ronaldo ने किस देश के लिए 2018 फुटबॉल विश्व कप खेला? तो ये जो फुटबॉल खेला था ये पुर्तगाल देश के लिए 2018 फुटबॉल विश्व कप खेला था। तो 50 के यहाँ पर ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जीके जीएस और साइंस का क्वेश्चन खत्म होता है। अगर ये video आपको अच्छा लगा तो video को जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलेंगे नेक्स्ट video में। Thank you.